The objective of this channel to help you how to trading, investing, and basis of chartpatterns, or consult your financial advisor before taking any investment.
नमस्कार, welcome to your channel chart with trade. आज की वीडियो में हम कवर करेंगे TradingView का एक पेड फीचर कैसे आप फ्री में यूज कर सकते हैं, जो कि है barreplay मोड। जैसे कि आपके स्क्रीन के सामने देखिए जो चार्ट ओपन हुआ है ओपन है TradingView Platform के ऊपर। टॉप में देखिए रिप्ले का ऑप्शन है, barreplay, उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे रिप्ले मोड अभी एनेबल हो जाएगा एंड यहाँ पे मैं प्लॉट कर लेता हूँ लाइन। जैसे ही कट करूंगा तो देखिए आपका यहाँ पे रिप्ले मोड एक्टिवेट नहीं होगा, क्योंकि अगर आप barreplay mode TradingView chart के ऊपर यूज करना चाह रहे हैं इंट्राडे बेसिस के ऊपर तो आपको वहाँ पे प्रीमियम वर्जन लेना पड़ेगा। लेकिन आज मैं आपको एक तरीका बताऊंगा जहाँ पे आप फ्री में barreplay मोड को लाइव मार्केट में, नहीं तो आप बैक टेस्ट कर सकते हैं, इंट्राडे में किसी भी टाइम फ्रेम में आप यूज कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में, कुछ भी एक्स्ट्रा पैसे देने की जरूरत नहीं है। तो कैसे यूज कर सकते हैं कवर करते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आपको barreplay मोड को फ्री में यूज करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल आपके पास धन में एक डीमैट अकाउंट होना चाहिए और धन में फ्री डीमैट अकाउंट ओपन करने के लिए जो लिंक है आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर उसी लिंक के थ्रू आप अकाउंट ओपन करते हैं तो आपका अकाउंट ओपनिंग चार्जेस बिल्कुल फ्री रहेगा। उसके साथ जो एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस AMC है वो भी बिल्कुल फ्री रहेगा। उसके साथ हमारा जो Support Group है वहाँ पे भी आप ऐड हो सकते हैं। एक बार आपका धन में अकाउंट ओपन हो जाने के बाद आपको धन में लॉगिन कर देना है। लॉगिन कर देने के बाद आपके सामने इस टाइप का एक होम पेज आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए लेफ्ट साइड टॉप में एक सर्च बार मिल जाएगा। इसी सर्च बार के ऊपर आप यहाँ पे किसी भी स्टॉक या इंडाइसेस को ऐड कर दीजिएगा। अभी के लिए मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ इन्फोसिस को, नहीं तो आपका रिक्वायरमेंट के अनुसार किसी भी स्टॉक को आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। इन्फोसिस जैसे ही सर्च करूँगा देखिए इन्फोसिस आ गया है, तो ऐड टू वॉच लिस्ट कर दीजिएगा। वॉच लिस्ट के ऊपर ऐड हो गया है, आउटसाइड के ऊपर क्लिक कर दीजिएगा। तो देखिए इन्फोसिस अभी वॉच लिस्ट के ऊपर ऐड हो गया है। नेक्स्ट माउस का कर्सर लेना है आपको इन्फोसिस के ऊपर, जो भी स्टॉक आप ऐड किए होंगे। जैसे माउस का कर्सर लेंगे तो देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन आपको शो कराएगा TradingView का, buy sell and TradingView का सिंबल शो कर रहा है। सिंपल आप यहाँ पे TradingView के ऊपर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे ऑटोमेटिकली और एक टैब ओपन हो जाएगा जो कि ओपन होगा धन प्लस TradingView का। नेक्स्ट आपको क्या करना है, barreplay मोड को एनेबल करने के लिए, यूज करने के लिए टॉप में देखिए कि रिप्ले का एक ऑप्शन शो कर रहा है। इस सिंबल के ऊपर सिंपल आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ पे देखिए नीचे chart by TradingView open हो गया है। ये जो चार्ट है धन प्लस TradingView का, तो सिंपली आप यहाँ पे इस रिप्ले मोड के ऊपर टॉप में जो है उसके ऊपर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे ऑटोमेटिकली और एक टैब ओपन हो जाएगा। एंड एग्जैक्टली देखिए यहाँ पे आप रिप्ले मोड को यूज कर सकते हैं। इन्फोसिस का चार्ट ओपन हुआ है क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे हम रिप्ले मोड के ऊपर क्लिक किए थे तो यहाँ पे ऑलरेडी सिलेक्ट हो गया है। एंड जहाँ से भी आप स्टार्ट करना चाह रहे हैं, आपका प्राइस एक्शन को रीड करना है, रिप्ले मोड को स्टार्ट करना है, उसी कैंडल के ऊपर प्लॉट कर दीजिएगा, नहीं तो आपका रिक्वायरमेंट के अनुसार आप यहाँ पे टाइम फ्रेम भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अभी के लिए मैं फिफ्टीन मिनट कर लेता हूँ एंड इस कैंडल के ऊपर अभी मैं क्लिक कर लेता हूँ क्योंकि ऑलरेडी देखिए मेरे यहाँ पे रिप्ले मोड सिलेक्ट हो गया है। जैसे ही क्लिक कर लूंगा तो जितना भी फॉरवर्ड प्राइस एक्शन है ना, वो देखिए डिलीट हो गया है। अभी देखिए यहाँ से स्टार्ट हो रहा है सेवन अक्टूबर से। अभी हमको कैसे प्ले करना है, नेक्स्ट देखिए नीचे यहाँ पे मार्केट रिप्ले के एक बटन शो कर रहा है, यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं एंड स्पीड का ऑप्शन है एंड यहाँ पे बाय सेल का ऑप्शन है। आपका स्ट्रैटेजी के हिसाब से बाय करना है तो सिंपली पहले यहाँ पे बाय कर दीजिएगा। तो देखिए ऑटोमेटिकली बाय ऑर्डर प्लेस हो गया है एंड यहाँ पे मार्केट रिप्ले जो है नीचे बटन है उसको स्टार्ट कर दीजिएगा। तो देखिए यहाँ से मार्केट अभी रिप्ले स्टार्ट हो गया है। अगर स्पीड करना है इसको आप थ्री एक्स टू एक्स कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे अभी कंटिन्यू चलेगा। अगर आप उसको पॉज करना है तो नीचे देखिए बटन है, उसको पॉज कर सकते हैं। अगर क्वांटिटी इंक्रीज करना है तो यहाँ पे देखिए क्वांटिटी इंक्रीज कर सकते हैं आपका रिक्वायरमेंट के अनुसार। पहले पॉज कर दीजिएगा एंड आपका जो मैक्सिमम प्रॉफिट लॉस जो भी हो रहा है यहाँ पे देखिए कितना प्रॉफिट हो रहा है कितना लॉस हो रहा है सब कुछ शो कर रहा है। नेक्स्ट अगर आपको इसको क्लोज करना है पोजीशन को तो देखिए यहाँ पे क्रॉस का ऑप्शन है, क्लोज पोजीशन, यहाँ से क्लोज कर दीजिएगा एंड यहाँ पे स्टॉप कर दीजिएगा। नीचे देखिए एक ऑप्शन है जो क्रॉस ऑप्शन है ना, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे तो आपका बार रिप्ले मोड ऑफ हो जाएगा। तो देखिए अभी क्लोज कर लेता हूँ। आपका जो भी परफॉर्मेंस है देखिए यहाँ पे आ गया है ओपन परफॉर्मेंस रिपोर्ट। यहाँ पे देखिए आपका नेट पीएनएल क्या है, आपका कोई भी स्ट्रैटेजी को आप चार्ट के ऊपर टेस्ट कर सकते हो अभी, वो भी बिल्कुल फ्री में। पहले Tradingview में फीचर था जो कि पेड है, लेकिन अभी आप इंट्राडे बेसिस के ऊपर भी यहाँ पे फ्री में धन में यूज कर सकते हैं। नेट पीएनएल आ गया, ग्रॉस पीएनएल आ गया, सारे डिटेल्स यहाँ पे शो कर रहा है। और एक स्टॉक के ऊपर चेक कर लेते हैं। अभी के लिए यहाँ पे मैं सर्च कर लेता हूँ टीसीएस को, तो टीसीएस सर्च कर लेता हूँ, क्लिक कर लेता हूँ। तो बार रिप्ले मोड को कैसे ऑन करना है, टॉप में देखिए एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा रिप्ले का, सिंपली उसके ऊपर क्लिक कर दीजिएगा। नेक्स्ट आप यहाँ पे किसी भी कैंडल के ऊपर आपका जो भी रिक्वायरमेंट है जिस भी कैंडल वहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा, जितना भी फॉरवर्ड प्राइस एक्शन है वो डिलीट हो जाएगा। नेक्स्ट आप यहाँ पे बाय करना है बाय कर सकते हैं, क्वांटिटी जितना ऐड करना है यहाँ पे सिक्स है और भी ऐड करना है तो हंड्रेड कर सकते हैं, हंड्रेड क्वांटिटी। तो पहले मैं इसको क्लोज कर लेता हूँ, क्वांटिटी कर लेता हूँ हंड्रेड, फोर हंड्रेड सिक्स हो गया है, बाय कर लेता हूँ। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे स्टार्ट कर लेता हूँ मार्केट रिप्ले। देखिए जितना भी प्रॉफिट लॉस हो रहा है ना सब कुछ यहाँ पे शो कर रहा है, मेरा प्रॉफिट कितना है, लॉस कितना है। एंड कॉन्टिन्यूसली देखिए प्राइस एक्शन को आप बार रिप्लाई मोड के थ्रू यूज कर सकते हैं एंड आपका trading स्ट्रैटेजी को भी डेवलप कर सकते हैं एंड फ्रंट टेस्ट भी कर सकते हैं, बैक टेस्ट भी कर सकते हैं आपका रिक्वायरमेंट के अनुसार। अगर क्लोज करना है आपका लॉस प्रॉफिट के हिसाब से आपका क्लोज कर दीजिएगा एंड यहाँ से क्लोज कर दीजिएगा, आपका देखिए परफॉर्मेंस रिपोर्ट यहाँ पे आ गया है। देखिए ये सब फीचर ना Tradingview में पेड है, लेकिन धन आपको यहाँ पे बार रिप्लाई मोड जो है फ्री में प्रोवाइड कर रहा है, जिसको आप यूज कर सकते हैं। अगर आपका कुछ डाउट है वीडियो नीचे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा वीडियो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.